लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार बहुत स्वागे थे आपका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कवीता पांडे इंडोर के लाइजी इस्थित गुरुद्वारे में सिखो के दसवे गुरु गोविंद सिह की 353 जैन्ती समारों के अउसर पर देश के हज़ारों स्रधालों ने माथा टेका गुरु गोविंद सिह के चार साहिब जादो एओम माता गुजर कौर की शहादत को समर्पित किर्दन समागम का कारिक्रम आयुजित किया गया कारिक्रम के लिए विशेश रूप से पटियाला के अफ्तार सीह को आमंतृत किया गया था अफ्तार सीह ने दशमेश पिता गुरु गोविन सीह के परिवार द्वारा हिंदू धर्म को बचाने के लिए दी गई शहादतों के बारे में विस्तार पूरोग बताते हुए उनकी जिवनी का परिश्य दिया उन्होंने बताये कि गुरु गोविन सीह के परिवार की शहादत की बदालत ही आज हर हिंदू अमन चैन की सास ले रहा है इसी बीच उन्होंने गुरु नानक देव जी की महराज और गुरु गोविन सीह के जीवन पर भी प्रकाश डाला और इनके कदमों पर चलने का उपदेश दिया युवाओं को इस तरह के धार्मिक कारिक्रमों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेना चाहिए क्योंकि इन धार्मिक कारिक्रमों से समाज में बहतर संदेश जाता है वही मन को भी शान्ती मिलती है ऐसे कारिक्रमों में भाग लेने से जहां मनुष्य को पूर्णी की प्राप्ति होती है वही समाज में भी भाईचारा की भावना जागरत होती है और प्रेम बढ़ता है विर रिपोर्ट निउस 29 इंडिया तो आप देखते रहें निउस 29 इंडि निए में पालाव निए थारी होती है तो आप लाईश्य की आप लाईवे लाईश्य कार प्राप